हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे चैनल हेल्थ भारत में आज मैं आपको बताने वाली हूँ गाजर के जूस के फाइदे के बारे में तो आईए वीडियो शुरू करते हैं गाजर हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही फाइदे मन होता है इसके अंदर पर चूर मात्रा में विटामिन A और फाइबर पाए जाते हैं जो हमारे बलट को शुद करने में सायक होते हैं लेकिन अगर हम गाजर साबुत खाने के बदले गाजर का जूस का सेवन करे तो ये हमारी आँखों संबंदित बिमारियों को दूर कर सकता है साथ ही गाजर के और भी कई सारे फाइदे हैं तो आईए इस वीडियो में हम जानते हैं कि गाजर के क्या क्या फाइदे हैं एक महिला को गर्वावस्ता के दोरान आम दिनों की अपेक्षा ज्यादा विटामीन, मिनरल्स और प्रोटीन की आवशकता होती है डॉक्टर के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि गाजर का जूस गर्वती महिलाओ के लिए बहुत ही फाइदे मन होता है क्योंकि इसके अंदर विटामीन ए पर चूर मातर में पाया जाता है साथ ही मैगनेशियम, पोटेशियम और कैल्शियम भी पाया जाता है जो महिला की शरीर को आवशक पोशन परदान करता है गाजर के जूस के अंदर वीटा के रोटीन पाया जाता है जो हम बढ़ती उमर के साथ चीज़ों को भूलने लगते हैं आपकी यादास को बढ़ाता है ऑक्सीडेटिव टेंसन से हमारे दिमाग की कोशिका डैमेज हो जाती है जिसके कारण एक नए सेल्स का पुनर जनम नहीं होता तब तक हमारी यादास भी कमजोर हो जाती है गाजर का जूस कॉलेस्ट्रोल कम करने में भी सायक होता है अगर आप मोटापे से जूज रही हैं तो आपको गाजर का जूस नियमित रूप से सुबे सुबे एक गिलास पीना चाहें गाजर के अंदर मोजूद पोटेशियम हमारे सरीर के कॉलेस्ट्रोल को कंट्रोल करने में भी सायता करती है अगर हमारे सरीर में कॉलेस्ट्रोल की मातरा कम हो तो आप बहुत सारी बिमारियों से दूर रह सकते हैं क्योंकि कई सारी बिमारियों की मुख्य वज़े है blood pressure और heart disease, ऐसा माना जाता है कि गांजर के जूस के अंदर ऐसे anti-oxidant पाय जाते हैं, जो हमारी कोशिकाव को multiply करने से रोकते हैं, और research में यह पाया गया है कि cancer होने के मुख्य वज़े यही होता है, कि हमारी शरीर के cells बहुत तेजे से multiply हो रहे होते हैं, अगर हमारी शरीर का immune system कमजोर पढ़ जाएं, तो कई सारी आम बिमारियां भी जल्दी ठीक नहीं होती हैं, जैसे कि खासी जुखाम काफी लंबे समय तक आपको परिशान करता है, इसके लिए दोस्तों, आपको रोजाना सिर्फ एक गिलास गाजर का जूस, यानि कि 200 ml गाजर का जूस नियमित रूप से सुवे सुवे पीना चाहिए, जिससे आपका immune system काफी बहतर हो जाएगा, गाजर के अंदर परचूर मातर में विटामिन A पाया जाता है, और दोस्तों, जैसे कि हम सब को बता है कि विटामिन A हमारी आँखों के लिए कितना फायदे मन होता है, क्योंकि आपने अक्सर ऐसा सुना होगा कि विटामिन A की कमी से कई लोगों को मोतिया बिंद हो जाता है, या उनकी आँखों की रोसनी धीरे-धीरे कमजोर होने लगती है, उनको कई सारी आँख संबंदित रोग हो जाती है, इसलिए आपको गाजर का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इससे आपको प्राकर्तिक रूप से विटामिन A की पूर्ती आपके शरीर को होती रहेगी, गाजर का जूस तुछा संबंदित बिमारियों को भी दूर करने में साहयक है, कई लोगों को दाद खाज खुरिली हो जाती है, और वे लंबे समय तक आपको शरीर में भरा रहता है, और ठीक नहीं हो पाता है, इसकी मुख्य वज़ा है आपके शरीर का गंदा खून, अगर आप गाजर का जूस नियमित रूप से पिएंगे, तो आपका शरीर का रक्ट सुध हो जाएगा, और स्किन सम्मंदित बिमारियों से आप निजात पा लेंगे, ऐसा माना जाता है कि गाजर के जूस के अंदर क्यालोरी की मातरा बहुत ही कम होती है, जिससे आपकी वज़न को कंट्रोल करने में सायक होता है, आप किसी भी फल का जूस पीए ना पीए, लेकिन गाजर का जूस जरूर पीए, ये आपके स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबदायक होता है, तो दोस्तों ये थे गाजर के जूस के फायदे, उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ तब तक किल अपना ख्याल रखें,